हेलो दोस्तों, मैं आपका गाइड, आपका दोस्त, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज हम इस वीडियो में बिहार विशिष्ट करंट अफेयर जून 2022 का देखेंगे। आपको बता दें कि प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट में जनवरी 2021 से लेकर फरवरी 2022 तक का करंट अफेयर उपलब्ध है। ठीक है, bpsc67 का जो एग्ज़ाम हुआ था अभी, जो कि फिर से अगस्त के लास्ट वीक में होना है, जो पहले पेपर हुआ था जो लीक हो गया, उसमें आपने देखा होगा कि 2021 का करंट अफेयर अधिकतर पूछा गया था। और अगर आपने वो वीडियो देखे थे, उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे से अच्छा खासा प्रश्न आपका करंट अफेयर का कवर भी हो गया होगा, क्योंकि लगभग प्रश्न जो करंट अफेयर के थे, हम बार-बार जो बोलते हैं कि आप बायजूस को फॉलो करिए, सही में अच्छा कंटेंट है, किसी भी परीक्षा में आप देख सकते हैं, बेनिफिशियल है ये। सबसे बड़ी बात ये होती है, कम से कम पेज है इसमें, ठीक है, कम से कम आपको पेज पढ़ना होता है और बेनिफिट जो होता है ना, अधिकतम होता है उसका। तो वही है कि 4 पेज को 40 बार पढ़ो या 40 पेज को एक बार पढ़िए, फ़ायदा 4 पेज को 40 बार पढ़ने में होगा, है ना। तो इसीलिए कंटेंट कम है लेकिन सॉलिड है। अगर आप इसकी पीडीएफ, जैसे कि हम आप लोगों को शेयर भी कर देते हैं, तो अगर आप एक बार पीडीएफ पढ़ के उसके बाद आप वीडियो देख लेते हैं, या फिर वीडियो देखकर आप पीडीएफ, पीडीएफ पढ़ लेते हैं, तो तत्काल में रिवीजन भी हो जाता है। और जो प्लेलिस्ट में जनवरी 2021 से म-, फरवरी 2022 तक का वीडियो है ना, उसमें मान के चलिए कि 4 से 5 घंटे में वो पूरा का पूरा वीडियो कवर हो जाएगा। हम ये ज़-, ज़्यादा बता रहे हैं फ़िलहाल, ठीक है, लेकिन ये लगभग इतना समय में आपका पूरा का पूरा कवर हो जाएगा। पीडीएफ हम शेयर करते हैं, पीडीएफ भी आप लोग पढ़ लीजिए। मार्केट में कंटेंट नहीं मिलेगा, लेकिन इसकी पीडीएफ तो उपलब्ध है, तो आप पीडीएफ से कवर कर सकते हैं और अच्छा खासा बेनिफिट आपको मिल जाएगा आपके परीक्षा में। तो bpsc67th pre जो कि अगस्त के लास्ट वीक में होने वाला है, उसी को ध्यान में रख के ये वीडियो तैयार करें ताकि आपको अच्छा खासा फ़ायदा मिल सके। ठीक है, तो हम शुरुआत करेंगे जून का। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये पूरा बिहार का मैप है। आप एक मोटा मोटा अपना अपनी निगाह दौड़ा के देख सकते हैं कौन सी ज़िले की स्थिति कहाँ पर है। ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं ये सब है ना। चलिए तो हम शुरुआत करेंगे मुख्यमंत्री दिव्यांगजन सशक्तिकरण योजना संबल। संबल योजना है 21 जून 2022 को बैठक हुई है। तेरह एजेंडों पर निर्णय लिया गया बिहार मंत्रिपरिषद के द्वारा। ठीक है, याद रखना इसको। इसमें याद रखना है समाज कल्याण विभाग के अंतर्गत वित्तीय वर्ष 22-23 में मुख्यमंत्री दिव्यांगजन सशक्तिकरण छत्र योजना के तहत संचालित है। संबल योजना के माध्यम से चलंत लोकोमोटर दिव्यांगजनों को बैटरी चालित ट्राई साइकिल वितरण किए जाने का प्रावधान शामिल किया गया है इसमें। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। दस हज़ार साइकिल उपलब्ध कराने की स्वीकृति इसमें दी भी गई है। ठीक है, याद रखना कि राज्य सरकार द्वारा लाभुकों के लिए बयालीस सौ लाख रुपए की व्यय की स्वीकृति मिली है। तो ये भी एक पॉइंट है भाई, बयालीस सौ लाख मतलब बयालीस करोड़ रुपए। ठीक है, इसमें एक चीज़ और याद रख सकते हैं कि ये जो संबल योजना ना, विकलांग व्यक्ति समान अवसर अधिकारों का संरक्षण पूर्ण भागीदारी अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के सभी प्रावधानों को लागू करती है। ठीक है, अब पात्रता के बारे में देख लें तो इसके तहत वैसे लाभार्थियों को शामिल किया जाएगा जिनकी दिव्यांगता जो है ना साठ प्रतिशत होगी या उससे अधिक होगी, जो कि पहले होती थी चालीस प्रतिशत के बराबर। ठीक, उम्र सीमा अट्ठारह साल होनी चाहिए या फिर उससे अधिक की होनी चाहिए। इसके अलावा वार्षिक है ना दो लाख रुपए हो, उनका आवास अपने महाविद्यालय, विश्वविद्यालय, छात्रावास, रोजगार स्थल से कम से कम तीन किलोमीटर की अधिक दूरी पर हो। पात्र जो होगा वो बिहार राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। लाभुक व्यक्ति, दिव्यांग व्यक्ति किसी सरकारी पद पर नहीं होना चाहिए। ठीक है, पहले से किसी कल्याणकारी योजना के अंतर्गत लाभ नहीं ले रहा होगा और दिव्यांग आवेदक के पास विकलांगता प्रमाण पत्र होना चाहिए, जो कि सिंपल सा है। ठीक है, याद रखना। योजना के कुछ प्रमुख घटक हैं जैसे शैक्षिक पुनर्वास, आर्थिक पुनर्वास और सामाजिक पुनर्वास। सिल्क मैनेजमेंट पॉलिसी, गाद प्रबंधन, सिल्ट है, सॉरी, सिल्ट मैनेजमेंट पॉलिसी, गाद प्रबंधन नीति है। तो ये चर्चा में क्यों रही भाई? वो चर्चा में इसलिए रही कि बिहार के जल संसाधन सूचना जनसंपर्क मंत्री श्री संजय कुमार झा जो है ना, नई दिल्ली में जल शक्ति मंत्रालय भारत सरकार के द्वारा भारत में डैम सेफ्टी गवर्नेंस के लिए बांध सुरक्षा अधिनियम 2021 विषय पर आयोजित राष्ट्रीय कार्यशाला मंत्री सम्मेलन में भाग लिए थे। ठीक है, उन्होंने क्या किया कि जल प्रबंधन के क्षेत्र में बिहार की उपलब्धियों और आवश्यकताओं से केंद्र को अवगत भी कराया है। अच्छा, बिहार में अधिकतर जो बड़े डैम है ना वो तीस साल से अधिक पुराने के हैं, तो उसमें सिल्ट भी जमा हो हो चुके हैं। तो सिल्ट जमा होने से क्या हो गया कि उनकी जल संचयन क्षमता जो है ना वो काफ़ी कम भी हो गई है। ठीक है, ये हमें थोड़ा सा ध्यान रखना है। याद रखना कि वर्तमान बिहार में लगभग सत्ताईस बड़े डैम हैं और पाँच प्रमुख बैराज हैं। नदी, जलाशय, झील के माध्यम से क्या हुआ, जमागात के प्रबंधन के लिए जल शक्ति मंत्रालय द्वारा नेशनल सिल्ट मैनेजमेंट पॉलिसी 2017, ये पॉइंट आपको याद रखना भाई, का प्रारूप दिसंबर 2021 में मंतव्य के लिए राज्यों को भेजा गया था। इसी संदर्भ में बिहार सरकार का जल संसाधन विभाग अपना मंतव्य केंद्र सरकार को उपलब्ध कराया है। ठीक है, तो ये हमें याद रखना है। केंद्र सरकार से सिफारिशें क्या क्या हुई हैं कि दक्षिण बिहार में सिंचाई क्षमता को मजबूत करने के लिए इंद्रपुरी जलाशय योजना के मुद्दों को हल करने में राज्य की सहायता करे। भौगोलिक अवस्थिति के कारण राज्य का उत्तरी भाग न नेपाल से आने वाली नदियों से बाढ़ के खतरे का सामना करता, मतलब कि नेपाल में ऊंचे बांध के निर्माण में केंद्र द्वारा पहल करने की आवश्यकता भी होगी। बांध की सुरक्षा में विफलता से होने वाली आपदाओं की रोकथाम करने के लिए और बांधों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एक संस्थागत तंत्र का गठन भी किया गया था। ठीक है, ये कुछ चीज़ें रही हैं इसमें। ठीक है, अब आगे चलते हैं, इसमें और कुछ इम्पोर्टेंट इतना नहीं है। अमर प्रेम भवन, ये क्या भाई, पाँच जून को पटना के शक्तिधाम अग्रसेन मार्ग बैंक रोड में श्री दादी जी सेवा समिति के द्वारा नवनिर्मित अमर प्रेम भवन का लोकार्पण किया गया है। अमर प्रेम भवन का निर्माण जरूरतमंदों और असहाय लोगों की सेवा के लिए किया जा रहा है। ध्यान रखना, मुख्य बिंदु के रूप में याद रखना है कि अमर प्रेम भवन का निर्माण रानी सती मंदिर के ट्रस्ट मतलब न्यास श्री सती धाम सेवा समिति या दादी जी सेवा समिति भवन द्वारा किया जाता है। श्री सती धाम सेवा समिति भवन का निर्माण पहली बार बीसवीं शताब्दी के अंत में किया गया था। ठीक है, इसकी कलात्मक और पारंपरिक भारतीय वास्तुकला के कारण भारत सरकार द्वारा विरासत भवन के रूप में चिन्हित भी किया गया है। 2001 में भूकंप के कारण क्या हुआ था कि यह क्षतिग्रस्त हो गया था। बाद में फ्रांस और भारत के पुरातत्व विभाग ने इसको पुनः निर्मित करने की योजना को साकार किया है। ठीक है, अब रानी सती मंदिर क्या भाई, देखिए झुंझुनू में श्री रानी सती मंदिर, रानी सती दादी जी मंदिर का इतिहास 400 से अधिक वर्षों से भी पुराना है। इतिहास की समृद्ध कहानियों के साथ नारी शक्ति मातृत्व का एक उत्कृष्ट प्रमाण प्रस्तुत करता है। ठीक है, दादी जी मन, दादी जी मंदिर जो है ना, रानी सती दादी जी मंदिर, जिसे दादी मैया मंदिर के नाम से जाना जाता, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सतहत्तर में श्रीमती बनारसी बाई नारायण दास जी मौसी जी के द्वारा की गई थी। ठीक है, याद रखना इसको। झुंझुनू के रानी सती मंदिर में न केवल भारत से बल्कि विश्व के सभी कोने से उपासक लोग, अनुयायी लोग आते रहते हैं। ठीक है, झुंझुनू रानी सती मंदिर भारत के धर्मनिरपेक्ष विचारों का प्रतीक है। क्यों? क्योंकि यहाँ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन सभी धर्मों के अनुयायी समान पवित्रता, भक्ति, अटूट विश्वास के साथ यहाँ पर आते हैं और पूजा भी करते हैं। और याद रखना, हर साल ना अमावस्या के दिन यहाँ पे एक पवित्र पूजा उत्सव आयोजित भी किया जाता है। ठीक है, ये बात भी आपको पता होनी चाहिए। एक चीज़ और याद रखना इसमें कि इसकी सबसे बड़ी विशेषता ये है ना कि इसमें कोई भी मूर्ति नहीं है, याद रखना भाई। ठीक है, यहाँ पे क्या है, शक्ति बल के रूप में केवल एक त्रिशूल की पूजा की जाती है जो हिंदू धर्म के अनुसार सर्वोच्च शक्ति का प्रतीक होता है। तो कौन है रानी सती भाई, इनके बारे में भी देख लें। तो राजस्थान देश के अन्य हिस्सों में मारवाड़ी समाज रानी सती दादी की पूजा करता है। मानना यह है कि रानी सती दादी माँ जो है दुर्गा का स्वरूप है, याद रखना। इनका संबंध है महाभारत काल से। महाभारत काल में रानी सती का उल्लेख जो हुआ ना, वो अभिमन्यु की पत्नी उत्तरा के रूप में होता है। ऐसा माना जाता है कि अभिमन्यु की मृत्यु के बाद क्या हुआ कि उनकी जो पत्नी उत्तरा रही ना, वो भी अग्नि में स्वयं सती होना चाहती थी, लेकिन कृष्ण के समझाने पर वो मान जाती हैं। ठीक है, इस बात के विचार को त्याग भी देती हैं। मुंगेरी लाल, मुंगेरी लाल कौन भाई? बिहार के वर्तमान राज्यपाल फागू चौहान, श्री फागू चौहान ने प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी पूर्व मंत्री स्वर्गीय मुंगेरी लाल की इक्कीसवीं पुण्यतिथि पर उन्हें श्रद्धांजलि दी है। तो इक्कीसवीं पुण्यतिथि हमें याद रखनी है भाई, ठीक है ना, याद रखना इसको। आगे देखेंगे, सुनीता कुमार फाउंडेशन द्वारा क्या हुआ कि मुंगेरी लाल ट्रस्ट की स्थापना की घोषणा हुई है और एक वेबसाइट भी बनाई गई है, Mungeri Lal trust dot com का लोकार्पण भी किया गया है। तो स्वतंत्रता सेनानी सामाजिक न्याय के पुरोधा हैं स्वर्गीय मुंगेरी लाल जी का जन्म हुआ था एक जनवरी उन्नीस सौ चार को कुर्जी, कुर्जी कौटिल्य नगर में हुआ था। ठीक है, ये बात याद रखनी है। इन्होंने स्वतंत्रता संग्राम में अहम भूमिका निभा, निभाई, कई बार जेल भी गए। उन्नीस सौ बावन में पटना पश्चिम विधानसभा क्षेत्र से ये चुनाव भी जीते थे। बिहार विधानसभा के सदस्य बने। बावन से सतहत्तर तक लगातार विधानसभा विधान परिषद के सदस्य के रूप में इन्होंने काम किया है। ठीक है, और बिहार सरकार के विभिन्न विभागों में मंत्री के रूप में भी रहे हैं ये। ठीक है, याद रखना, मुंगेरी बाबू बिहार में गठित पहला पिछड़ा आयोग जो था ना, उसके अध्यक्ष भी रहे हैं ये। इस समय ना इस आयोग को मुंगेरी लाल आयोग भी कहा जाता है। ये आयोग क्या है, रिपोर्ट सामाजिक न्याय विषय पर आधारित एक अति विस्तृत अध्ययन है। ठीक है, ये बात भी हमें ध्यान रखनी है।
इसमें एक चीज़ और याद रखना, पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष रूप में उन्होंने जो रिपोर्ट पेश की उसी के आधार पर आज तक बिहार में पिछड़ों और अति पिछड़ों के लिए आरक्षण की व्यवस्था है। ठीक है, मुंगेरी बाबू के ओजस्वी और सार्थक जीवन का सूर्य जो है ना, 29 जून 2001 को पटना के कुर्जी स्थित होली फैमिली अस्पताल में अस्त हो गया था। तो पटना में है कुर्जी, ठीक है, याद रखना इसको। चलिए आगे देखते हैं, राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास। केंद्रीय सड़क परिवहन राजमार्ग मंत्री हैं, उन्होंने 7 जून 2022 को बिहार के पटना हाजीपुर में लगभग तेरह हज़ार पाँच सौ पचासी करोड़ रुपए लागत वाली पंद्रह राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का उद्घाटन शिलान्यास किया है। अब इसमें ध्यान ये रखना है कि छियानवे सौ सात करोड़ रुपए की कुल 308 किलोमीटर लंबाई की 11 राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का निर्माण किया जाएगा और साथ में सत्ताईस से इकसठ करोड़ रुपए की लागत में कुल 100 किलोमीटर लंबाई की दो राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं का लोकार्पण भी किया जाएगा। इसके माध्यम से महात्मा गांधी सेतु को पार करने में लगने वाला जो समय है दो से तीन घंटे का, वो घटकर पाँच से दस मिनट तक रह जाएगा। ठीक है, याद रखना। छपरा गोपालगंज को चार बाईपास के साथ दो लेन का किया जा रहा है। छपरा गोपालगंज को चार बाईपास के साथ, ठीक है, ये याद रखना। इसके अलावा उत्तर बिहार को जोड़ने वाले मुख्य माध्यम गांधी सेतु के पूर्वी लेन का उद्घाटन भी इन्होंने किया, उपस्थित 2014 में किया गया था। तो 2017 में क्या हुआ, इसे नए तरीके से बनाने का काम भी शुरू हुआ है। ठीक है, उमा गांव, उमा गांव से जाने वाला जो रास्ता है ना, सीधे उच्चैठ भगवती और महिषी तारा पीठ जैसे धार्मिक स्थलों को जोड़ेगा ही। औरंगाबाद चोरदाहा सेक्शन के छः लेन के मार्ग से उत्तर प्रदेश, झारखंड और पश्चिम बंगाल के साथ बिहार के सड़क संपर्क में सुधार भी होगा। एन एच अस्सी पर बन रही है टू लेन की सड़क से बिहार साहिबगंज और आसाम के अंतर्राज्यीय जल मार्ग टर्मिनल से जोड़ा जाएगा, जिससे लॉजिस्टिक की लागत में कमी भी आएगी। इसके अतिरिक्त Begusarai elevated flyover, Jaynagar bypass ROB से यातायात सुविधाजनक होगा और लेवल क्रॉसिंग पर लगने वाले लंबे जामों से राज्य को राहत भी मिलेगी। ठीक है, तो ये चीज़ हमको याद रखनी है। फिर कायम नगर से आरा के बीच में चार लेन मार्ग का निर्माण होगा। ठीक है, महात्मा गांधी सेतु का निर्माण कार्य उन्नीस सौ बहत्तर में शुरू हुआ था, ध्यान रखना भैया। उन्नीस सौ बयासी में इसके पश्चिमी लेन, उन्नीस सौ सत्तासी में पूर्वी लेन का निर्माण कार्य पूरा भी हुआ था।
गंगा नदी पर देखिए केवल चार पुल बने, लेकिन वर्तमान में इस नदी पर कुल सत्रह पुल बन रहे हैं। पहले चार ही रहे, लेकिन अब सत्रह बन रहे हैं, ठीक है। समानांतर भी फोर लेन पुल भी बनाया जा रहा है। मुंगेर, भागलपुर, मिर्जा चौकी फोर लेन, नया ग्रीनफील्ड कॉरिडोर बनाया जा रहा है इसमें, ठीक है। दस मीटर चौड़ीकरण किया जाएगा इसका, ठीक है, याद रखना। आगे देखेंगे कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत महा संस्कृत विश्वविद्यालय क्या रहा भाई? महामहिम राज्यपाल सह कुलाधिपति श्री फागू चौहान के निर्देश पर 28 जून 2022 को कामेश्वर सिंह, अच्छा अब ये भी पता हो गया ना, कामेश्वर सिंह दरभंगा, कामेश्वर सिंह संस्कृत विश्वविद्यालय कहाँ है? दरभंगा में है, ठीक है। तो प्रतिकुलपति, कुलपति और कुल सचिव के साथ विभिन्न जनप्रतिनिधियों अन्य स्रोतों से इस विश्वविद्यालय के संबंधों में प्राप्त अनियमितता संबंधी शिकायतों के आलोक में समीक्षा बैठक आयोजित की गई है, ठीक है, याद रखना इसे। चलते हैं मुख्य बिंदु देखेंगे। बिहार शिक्षा विभाग अब वित्तीय अनियमितता के तहत कुछ विश्वविद्यालयों के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराने की तैयारी में है, ठीक है। इसमें कुछ ज़्यादा नहीं है। चलिए कामेश्वर सिंह दरभंगा संस्कृत विश्वविद्यालय देख लें तो इसकी स्थापना हुई है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ इकसठ को ईस्वी को स्वर्गीय महाराजाधिराज डॉक्टर श्री कामेश्वर सिंह की दानशीलता के फलस्वरूप हुई थी, ठीक है, ये बात हमें ध्यान रखनी है। अच्छा एक चीज़ और याद रखना, यह विश्वविद्यालय ना भारत के बिहार राज्य के अंतर्गत दरभंगा में है। इसका अधिकारिता क्षेत्र जो है स्थापना काल में संपूर्ण भारतवर्ष था, लेकिन वर्तमान में इसकी अधिकारिता क्षेत्र मात्र संपूर्ण बिहार राज्य में रह गया है, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। इस विश्वविद्यालय को अनुदान आयोग से मान्यता प्राप्त है, ए आई यू से सदस्यता भी मिला हुआ है इसे, ठीक है। इस विश्वविद्यालय को एन ए ए सी से प्रथम चक्र में दो हज़ार छः से ग्यारह तक बी प्लस प्लस ग्रेड प्राप्त हुआ और दूसरे चक्र में दो हज़ार सोलह से इक्कीस में क्या हुआ के लिए two point seventy C G P A के साथ बी ग्रेड प्राप्त है, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स हमें ध्यान रखना है। चलिए आगे देखते हैं। अब इसके आगे हम राज्य विश्वविद्यालय में राज्यपालों की भूमिका देख लेते हैं थोड़ा सा। राज्य के राज्यपाल उस राज्य के विश्वविद्यालयों के पदेन कुलाधिपति होते हैं, बात सही है, बात ध्यान रखना भैया। राज्यपाल के रूप में वह मंत्री परिषद की सहायता सलाह से कार्य करता है, जबकि कुलाधिपति के रूप में वह मंत्री परिषद से स्वतंत्र होकर कार्य करता है और विश्वविद्यालय के सभी मामलों पर निर्णय भी लेता है, ठीक है, ये ध्यान रखना। केंद्रीय विश्वविद्यालय का मामला क्या रहा है, तो मामला ये है भैया कि केंद्रीय विश्वविद्यालय अधिनियम 2009 और अन्य संवैधानिक विधियों के अनुसार भारत के राष्ट्रपति केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलाध्यक्ष होते हैं। तो केंद्रीय विश्वविद्यालय के कुलाध्यक्ष कौन होते हैं, तो पता होना चाहिए राष्ट्रपति महोदय होते हैं, ठीक है।
ये चीज़ हमको याद रखनी है। कुलाधिपति, कुलपति को भी केंद्र सरकार द्वारा गठित समितियों द्वारा चुने गए नामों के पैनल से विजिटर द्वारा नियुक्त किया जाता है, ठीक है। राज्यपाल से संबंधित संबंधित संवैधानिक प्रावधान देखें। अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा। एक व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के लिए राज्यपाल नियुक्त किया जा सकता है। राज्यपाल केंद्र सरकार का नामित व्यक्ति होता है, राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। संविधान के अनुसार राज्यपाल राज्य का संवैधानिक प्रमुख होता है और सदैव दोहरी भूमिका निभाता भी है। एक तो मंत्रिपरिषद की सलाह मानने के लिए बाध्य होते हैं ये राज्यपाल जो है केंद्र और केंद्र सरकार राज्य सरकार के बीच एक महत्वपूर्ण कड़ी के रूप में काम भी करते हैं। अब अनुच्छेद एक सौ सत्तावन और अट्ठावन क्या कहता है कि राज्यपाल पद के लिए पात्रता संबंधी आवश्यकताओं को निर्दिष्ट किया गया है। राज्यपाल को संविधान के अनुच्छेद एक सौ इकसठ के अनुसार क्षमादान, दंड विराम जैसी शक्ति मिली हुई है। एक सौ तिरसठ के तहत कुछ विवेकाधीन शक्तियों के अतिरिक्त राज्यपाल को उसके अन्य सभी कार्यों में सहायता करने, सलाह देने के लिए मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक मंत्रिपरिषद का गठन भी किए जाने का प्रावधान है। अनुच्छेद है एक सौ चौंसठ, इसके तहत क्या है, राज्य के मुख्यमंत्री और अन्य मंत्रियों की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। अनुच्छेद दो के सौ के अनुसार क्या है, राज्यपाल राज्य की विधानसभा द्वारा पारित विधेयक को स्वीकृति प्रदान करता है, अपनी स्वीकृति रोकता है या राष्ट्रपति के विचार के लिए विधेयक को सुरक्षित रखता है, ठीक है। और संविधान का अनुच्छेद दो सौ तेरह है जो कि क्या करता है, राज्यपाल कुछ विशिष्ट परिस्थितियों में अध्यादेश को प्रख्यापित भी कर सकता है और यही अध्यादेश के लिए एक सौ तेईस अनुच्छेद जो है ना राष्ट्रपति के लिए प्रावधान करता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह कौन है ये? अठारह जून दो हज़ार बाईस को बिहार के पहले उप मुख्यमंत्री, बिहार के पहले उप मुख्यमंत्री कौन थे? तो डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह। इनकी जयंती पर राज्यपाल श्री फागू चौहान और मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने क्या किया है, माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया है। दो हज़ार बाईस में बिहार विभूति अनुग्रह नारायण सिन्हा की एक सौ पैंतीसवीं, याद रखना वन थर्टी फाइव, ठीक है, जयंती मनाई गई भाई। बिहार के पहले उप मुख्यमंत्री के रूप में बिहार के पहले वित्त मंत्री उन्नीस सौ सैंतीस में भी थे ये, उन्नीस सौ सैंतीस में रहे हैं। बिहार विभूति जो थे अनुग्रह बाबू ने उन्नीस सौ सत्रह के चंपारण सत्याग्रह में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। महात्मा गांधी ने चंपारण में हो रहे किसानों पर जुल्मों के विरुद्ध लड़ने हेतु अनुग्रह नारायण सिन्हा को आमंत्रित भी किया था। डॉक्टर सिन्हा का जन्म कब हुआ था तो पता होना चाहिए भैया, अट्ठारह जून अठारह सौ सत्तासी को हुआ था। औरंगाबाद जिले के पोई अवा गांव में हुआ था। उनका निधन हुआ पाँच जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को पटना में। दस अगस्त दस अगस्त उन्नीस सौ बयालीस को भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्हें गिरफ्तार किया गया। फिर क्या हुआ, आधुनिक बिहार का इनको निर्माता भी कहा जाता है। तो एक पॉइंट ये भी तैयार हो गया कि आधुनिक बिहार का निर्माता किसको कहा जाता है, ठीक। बिहार के साथ बंगाल और नेपाल को लाभान्वित करने वाली दामोदर नदी घाटी परियोजना ने इन्हीं के प्रयास की देन है, अथक प्रयास की देन है, ठीक है। दामोदर नदी घाटी परियोजना याद रखना इसे।
क्या है कि बिहार में व्यावहारिक अर्थशास्त्र का पंडित भी माना जाता है इन्हें, ये भी ध्यान रखना है। और पहली बार डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह को बिहार विभूति कहकर संबोधित किया था। तो इनको बिहार विभूति किसने कहा? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कहा था, ठीक है। आगे देखेंगे गंडक नदी। तो गंडक नदी क्यों चर्चा में रही है, इसमें क्या हुआ है, ठीक है, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो गंडक से क्या भाई, गंडक नदी पर क्या हुआ है कि 27 जून 2022 को नदी के तटीय कटाव की शिकायत मिली है वैशाली जिला में लालगंज प्रखंड के वलहा वसंता में, ठीक है, उसी का निरीक्षण करने गए हैं बिहार के मुख्यमंत्री, ठीक है। गंडक नदी तटीय कटाव का मुख्य कारण क्या है? तो नदी के दूसरे तट पर सिल्ट का अधिक मात्रा में जमा होना है, ठीक है। चौड़ाई और गहराई कम भी हो गई है इसके जमा होने से, तो चौड़ाई गहराई कम हो जाएगी तो दिक्कत होगी, तो इसलिए चौड़ाई और गहराई को बढ़ाने के लिए दूसरे तट पर सिल्ट कटिंग का कार्य कराने का आदेश दिया है ताकि नदी की चौड़ाई बढ़ जाए, ठीक है। ध्यान रखना, बाढ़ के दौरान आवश्यक है कि गंडक नदी के प्रभावित तटबंध के आसपास के गांव के लोग स्वयं को सजग और जागरूक रखें, ठीक है। गंडक नदी के बारे में देख लें तो गंडक नदी भैया नेपाल बिहार में बहने वाली एक नदी है जिसे बड़ी गंडकी या केवल गंडक भी कहते हैं। नेपाल में शालिग्रामी या शालिग्रामी और बिहार में नारायणी सप्त गंडकी के नाम से भी जाना जाता है इसे। यूनानी के भूगोलवेत्ताओं द्वारा नामित कोंडोचेट्स, याद रखना, और प्राचीन भारतीय महाकाव्यों में उल्लिखित नाम है सदानीरा, ठीक है। गंडक नदी हिमालय से निकलती है, दक्षिण पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हुई नेपाल से भारत में प्रवेश कर देती है। त्रिवेणी पर्वत के पहले इसमें एक सहायक नदी त्रिशूल गंगा भी मिलती है, याद रखना। नदी काफ़ी दूर तक दक्षिण पूर्व दिशा में बहती हुई उत्तर प्रदेश और बिहार राज्य के बीच में सीमा का निर्धारण भी करती है, ठीक है। यह नदी जो है उत्तर प्रदेश में महाराजगंज, कुशीनगर जिलों से होकर प्रवाहित होती है उत्तर प्रदेश में, तो बिहार में चंपारण, सारण, मुजफ्फरपुर जिलों से होकर प्रवाहित होती हुई एक सौ बानवे मील की दूरी तय करती है। तो ये भी पता हो गया कहाँ कहाँ से होकर बह रही है। गंडक नदी सात सौ पैंसठ किलोमीटर लंबे घुमावदार रास्ते से गुजरकर पटना के सम्मुख आके गंगा से मिलती है। कुल लंबाई वैसे इसकी 1310 किलोमीटर, ध्यान रखना। जलग्रहण क्षेत्र इसका छियालीस हज़ार तीन सौ किलोमीटर का है, सत्रह हज़ार नौ सौ वर्ग मील है। अधिकांश भाग नेपाल में है, ये भी ध्यान रखना। ये अपनी गहरी घाटी के लिए उल्लेखनीय है नेपाल में, ठीक है।
गंडक नदी के किनारे प्रमुख भारतीय शहर जो हैं उसमें वाल्मीकि नगर है, हरिनगर जो कि रामनगर, हाजीपुर और सोनपुर जिसे हरिहर क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता था, ये प्रमुख शहर हैं भारतीय, ठीक है। बूढ़ी गंडक भी इसी में देख लेते हैं। बूढ़ी गंडक ना गंडक नदी की प्राचीन परित्यक्त धारा है जो गंडक के पूर्व में इसके समानांतर बहती हुई मुंगेर के पूर्वोत्तर में गंगा नदी में मिल जाती है, मुंगेर में मिलती है, ठीक है। गंडक नदी काली और त्रिशूली नदियों के संगम से बनी। काली और त्रिशूली के संगम को हम गंडक बोलते हैं, ठीक है। इस इनके संगम स्थल से भारतीय सीमा तक गंडक नदी को नारायणी नदी के नाम से भी जाना जाता है, ये भी ध्यान रखना है। सोमेश्वर की श्रेणी से निकलती है बूढ़ी गंडक को शुरुआत में बोलते हैं सिकराना, ठीक। बाद में क्या होता है, अपने मार्ग में तीउर नदी से मिलने के बाद इस बूढ़ी गंडक नदी इसे कहा जाने लगता है। बूढ़ी गंडक नदी का उद्गम स्थल अगर देखें तो भारत के बिहार राज्य के पश्चिमी चंपारण में रामनगर और बगहा के बीच स्थित चौतरवा चौर को माना जाता है। यह नदी गंगा की एक सहायक नदी है और इसे उत्तर बिहार की सबसे लंबी नदी, तो उत्तर बिहार की सबसे लंबी नदी किसको कहा जाता है? बूढ़ी गंडक को कहा जाता है, ठीक। तीउर नदी जब ये मिलती है तो ये मुजफ्फरपुर दरभंगा जिले में प्रवेश करती है। मिलने के बाद दक्षिण पूर्व दिशा में 20 किलोमीटर क्षेत्र में बहते हुए आगे बढ़ती है और यहाँ से नदी क्या है, समस्तीपुर बेगूसराय पहुँचती है और यह जहाँ यह सर्पीले आकार में बहने लगती है। इसी आकार में बहते हुए मुंगेर के पूर्वोत्तर में खगड़िया के पास, खगड़िया जिला के पास क्या है, गंगा नदी में मिल जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ हमको याद रखना है। इसमें एक चीज़ और याद रख सकते हैं कि बूढ़ी गंडक ना नदी उत्तर बिहार के मैदान को दो भागों में बांटती, उत्तर बिहार के मैदान को दो भागों में बांटेगी ये। इसकी धारा का बहाव उत्तर पश्चिम से दक्षिण पश्चिम दिशा की ओर होता है, ठीक है। अपनी यात्रा की शुरुआत में यह नदी पहले छप्पन किलोमीटर चलने के बाद अंत में दक्षिण की ओर प्रवाहित हो जाती है, ठीक है। तो गंडक परियोजना है, इसके बारे में देख लें तो गंडक परियोजना बिहार और उत्तर प्रदेश की संयुक्त नदी घाटी परियोजना है। उनचास में, उन्नीस सौ उनचास में भारत नेपाल समझौते के बाद, बाद नेपाल को भी इसका लाभ मिलने लगा है, ठीक है। इसके अंतर्गत क्या हुआ कि गंडक नदी पर त्रिवेणी नहर हेड रेगुलेटर के नीचे बिहार राज्य के वाल्मीकि नगर में बैराज बनाया गया है। इसी से चार नहर निकाली गई, जिसमें से दो नहर भारत में है और दो है नेपाल में। भैया गंडक परियोजना की सहायता से पंद्रह मेगावाट बिजली का भी उत्पादन होता है। यहाँ से निकाली गई नहरें जो है चंपारण के अतिरिक्त उत्तर प्रदेश के बहुत बड़े क्षेत्र की सिंचाई करती हैं, ठीक है। जाति आधारित जनगणना देख लेंगे। एक जून 2022 को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सर्वदलीय बैठक के दौरान प्रदेश में जाति आधारित गणना कराने का सर्वसम्मति से निर्णय लिया है।
और इसमें याद रखना, इसमें आर्थिक गणना भी शामिल होगी। जातिगत गणना, जनगणना में प्रदेश के सभी वर्गों, धर्मों, संप्रदाय के लोगों को भी शामिल किया जाएगा। इसमें इस माध्यम से क्या, इसके माध्यम से क्या होगा, समाज के सबसे उपेक्षित लोगों का डेटाबेस बनाने में सहायता मिलेगी, ताकि सबसे विकास पर सरकार का ध्यान, सबके विकास पर सरकार का ध्यान जा सके। मुस्लिम समाज सहित सभी धर्म संप्रदाय की जातियों, उपजातियों की गिनती होगी। ध्यान देने योग्य ये बात है कि इस पहले इस प्रकार की किसी भी गणना में मुस्लिम समुदायों की उपजातियों को शामिल नहीं किया जाता था। 2011 की जनगणना के अनुसार वर्तमान बिहार में मुस्लिमों की लगभग सोलह दशमलव सत्तासी प्रतिशत, अनुसूचित जाति की लगभग पंद्रह दशमलव सत्तर प्रतिशत और अनुसूचित जनजाति की लगभग एक प्रतिशत आबादी निवास करती है। ठीक है, चलिए ये आपको ध्यान रखना इतना। जातिगत जनगणना कराने वाला बिहार देश का दूसरा राज्य बन जाएगा। तो पहला राज्य कौन है भाई? पहला राज्य इससे पहले कर्नाटक ने ऐसी गणना करवाई है, लेकिन इसकी रिपोर्ट प्रकाशित नहीं हो पाई थी। तो अगर बिहार में ये रिपोर्ट प्रकाशित हो जाएगी तो बिहार पहला राज्य फिर से बन जाएगा, है ना। इसका मुख्य उद्देश्य क्या होगा? प्रदेश के लोगों का सर्वांगीण रूप से विकास करना हो, करना है भाई, जो किसी कारणवश पीछे हैं, उपेक्षित हैं, उनका समग्र, सबका समग्र विकास हो। ठीक है, और याद रखना जिला मजिस्ट्रेट जो अधिकारी होंगे ना, उनको नोडल अधिकारी बनाया जाएगा। बिहार राज्य ने अपनी जाति जनगणना करने का निर्णय तब लिया है जब केंद्र सरकार ने स्पष्ट कर दिया कि राष्ट्रव्यापी जाति जनगणना अभी नहीं करवाई जा सकती है। ठीक है, जनगणना का शुरुआत कब हुआ है? तो याद रखना बिहार में लगभग नौ दशक बाद सभी जातियों की आधिकारिक जनगणना होने जा रही है। ठीक है, पहली बार बिहार में, बिहार में ब्रिटिश काल में 1861 में जनगणना की शुरुआत हुई थी। विभिन्न जातियों के लोगों की जनगणना भी इसमें शामिल की जाती थी। तब से लेकर 1931 तक कुल आठ बार जनगणना हुई और इस दौरान हर बार राष्ट्रीय स्तर पर जातियों की संख्या भी गिनी गई थी। उन्नीस सौ इकतीस तक की बात है। इकतीस की जनगणना के साथ विभिन्न जातियों की जनसंख्या का सर्वे हुआ और बिहार में कुल 24 जातियों की ही आबादी बताई गई। उन्नीस सौ इकतालीस में क्या हुआ? द्वितीय विश्व युद्ध के कारण जनगणना संभव नहीं हो सकी, तो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद देश में जब फिर से जनगणना शुरू हुई तो उसमें से जाति की गणना नामक शीर्षक को हटा ही दिया गया। ठीक है, उद्देश्य केवल यही पता करना था कि किस जाति के लोगों की संख्या कितनी थी। ठीक है, याद रखना भाई इसे। चलिए आगे देखेंगे।
यह एक चीज़ और इसमें देख लेंगे कि ध्यान देना ये भी है कि कुर्मी समुदाय ना स्वयं को फिर से जनजातीय समूह में शामिल करने के लिए लगातार राज्य में विभिन्न तरीके से आंदोलन कर रहा है। बिहार में लोहार समेत कई अन्य जातियाँ ऐसी विशेष जाति की मांग कर रही हैं। यह केवल इसलिए हो रहा है कि आज़ादी के बाद संविधान में संविधान निर्माताओं द्वारा देश के सामाजिक रूप से दबे पिछड़े वर्ग के लोगों को विशेष संरक्षण देने की व्यवस्था की गई है। ठीक है। अच्छा, उन्नीस सौ इकतीस की जनगणना ही है कि जो जाति के जनसंख्या की वास्तविक जानकारी का एकमात्र स्रोत है, जिसके आंकड़े अब प्रासंगिक नहीं हो सकते भाई, क्योंकि बहुत पुरानी जनगणना है, तब से जनसंख्या बढ़ी ही है। और याद रखना उस समय ना उड़ीसा और झारखंड ये दोनों भी बिहार के ही अंग हुआ करते थे। ठीक है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। आगे देखेंगे जॉर्ज फर्नांडिस। तीन जून 2022 को स्वर्गीय जॉर्ज फर्नांडिस की जयंती को पहली बार राजकीय समारोह के रूप में मनाया गया। कब? तीन जून को भाई। तीन जून 2022 को मुजफ्फरपुर 2020 को, सॉरी 2020 के को मुजफ्फरपुर के सिटी पार्क में स्वर्गीय जॉर्ज फर्नांडिस की प्रतिमा का अनावरण किया गया था। ठीक, तो इनकी जयंती को राजकीय समारोह में मनाने का निर्णय लिया गया पिछले साल ही 2021 में। इस वर्ष क्या हुआ कि कोविड नाइन्टीन था तो ऐसा नहीं हो सका। ठीक है, और याद रखना ये पांच बार मुजफ्फरपुर के सांसद रहे हैं। उन्नीस सौ सतहत्तर में मुजफ्फरपुर से पहली बार लोकसभा का चुनाव जीतने के बाद उनका यहाँ से गहरा लगाव हो गया था। सतहत्तर में पहली बार चुनाव जीते थे मुजफ्फरपुर से। मुजफ्फरपुर में सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम विकास संस्थान के क्षेत्रीय कार्यालय की स्थापना कराने, उनको बढ़ावा देने में इनका, इनकी बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। ठीक है, इनके माध्यम से मुजफ्फरपुर ही नहीं बल्कि राज्य के अन्य बाईस जिलों में भी रोजगार के अवसर उत्पन्न हुए। ठीक, कांटी थर्मल पावर है, मधौल पावर ग्रिड है, मुजफ्फरपुर दूरदर्शन है और बगहा छितौनी रेल पुल की स्थापना स्वर्गीय जॉर्ज फर्नांडिस की ही then है। ध्यान रखना, उन्नीस सौ सतहत्तर में जॉर्ज फर्नांडिस के प्रयास थे मुजफ्फरपुर में Indian drugs and pharmaceutical limited और उन्नीस सौ अठहत्तर में लिज्जत पापड़ की इकाई की स्थापना हुई। ठीक है, याद रखना भाई। इनका जीवन परिचय थोड़ा देख लें तो इनका जन्म हुआ है तीन जून उन्नीस सौ तीस को मैंगलोर के मैंगलोरिन कैथोलिक परिवार में हुआ था। ठीक है, इन्होंने अपनी प्राथमिक शिक्षा मैंगलोर के स्कूल में से ही पूरी की। इसके बाद मैंगलोर के सेंट एलियोसिस कॉलेज से अपनी बारहवीं की कक्षा की पढ़ाई पूरी किए थे। ठीक है, उन्नीस सौ उनचास में मंगलोर छोड़े और मुंबई काम की तलाश में आ गए। मुंबई में इनका जीवन एक समाचार पत्र में प्रूफ रीडर की नौकरी मिलने से पहले काफ़ी मुश्किलों से बीता था। 1950 में सामाजिक कार्यकर्ता राम मनोहर लोहिया के करीब आए ये और उनके जीवन से काफ़ी प्रभावित भी हुए। उन्नीस सौ नवासी, नाइनटीन एट्टी नाइन में ये मुजफ्फरपुर से चुनाव दोबारा जीत गए, ठीक है। फिर जनता पार्टी में शामिल हुए। वीपी सिंह की सरकार में कुछ वर्षों के लिए रेल मंत्री भी रहे हैं ये, ठीक है। इसी दौरान मैंगलोर और मुंबई को जोड़ने के लिए कोंकण रेलवे प्रोजेक्ट भी शुरू हुआ था, ठीक है। और याद रखना, ये भारतीय स्वतंत्रता के बाद ना रेलवे के विकास के लिए पहला प्रोजेक्ट था। अट्ठानवे में चुनाव के चुनाव में वाजपेयी सरकार की पूरी तरह वाजपेयी सरकार पूरी तरह सत्ता में आई और एनडीए का गठन हुआ 1998 में। एनडीए के संयोजक बनाए गए जॉर्ज फर्नांडिस। निन्यानवे में जनता पार्टी दो भागों में बट गई, जिससे जनता दल यूनाइटेड और जनता दल सेक्युलर बने। तो जॉर्ज जदयू के साथ हो गए और अपनी समता पार्टी को जदयू में मिला लिए थे, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें रही हैं। एक चीज़ और इसमें याद रखना है कि भाई जॉर्ज एनडीए की सरकार में दोनों बार रक्षा मंत्री रहे हैं, ध्यान रखना। रक्षा मंत्री रहते हुए पाकिस्तान ने भारत पर हमला किया। ऑपरेशन विजय इनके कार्यकाल की सबसे बड़ी उपलब्धि मानी जाती है। ऑपरेशन विजय नाम याद रखना, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे बाबा ब्रह्मेश्वर स्थान मंदिर के बारे में, ठीक है। क्या है ये? पर्यटन विभाग बिहार सरकार ने 9 जून 2022 को बाबा ब्रह्मेश्वर स्थान मंदिर के चहार दीवारी, शौचालय, चेंजिंग रूम, भीड़ के नियंत्रण हेतु क्यू प्रबंधन मंदिर से सटे 5 एकड़ के तालाब में घाट निर्माण के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी। याद रखना ये मंदिर जो है भगवान शिव को समर्पित है, ठीक है। बक्सर जिला के ब्रह्मपुर अंचल में स्थित है। स्थानीय मान्यता ये है कि इसका निर्माण स्वयं भगवान ब्रह्मा द्वारा किया गया था। बिहार उत्तर प्रदेश के श्रद्धालुओं के बीच इसकी विशेष मान्यता है। बिहार के बक्सर, भोजपुर, सारण, उत्तर प्रदेश का बलिया जिले से श्रद्धालु यहाँ आते भी हैं, ध्यान रखना भाई, ठीक है। इसमें एक चीज़ और याद रखना कि इस मंदिर की सबसे बड़ी विशेषता क्या है, तो इसका सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसका मुख्य दरवाज़ा पश्चिम मुखी है, जबकि देश के अधिकांश शिव मंदिरों का दरवाज़ा पूर्व दिशा में अवस्थित होता है, ठीक है। ध्यान रखना, ऐसा एक प्रश्न भी आया हुआ है, ठीक है। चलिए, ऐतिहासिक साक्ष्य के अनुसार इस मंदिर का चमत्कार देखकर मोहम्मद गजनी, जो कि संपूर्ण भारत के मंदिरों को नष्ट करने के अभियान पर चला था, को भी बिना मंदिर नष्ट किए उल्टे पांव वापस लौटना पड़ा था, ठीक है। ये भी आपको ध्यान रखना है। खड़गपुर झील के बारे में देख लेते हैं।
ठीक है, खड़गपुर झील क्या है भाई? अच्छा, खड़गपुर झील ना पर्यटन की सुविधाओं को देखते हुए 10 जून 2022 को पर्यटन विभाग बिहार सरकार ने यहाँ मूलभूत सुविधा जैसे कैंटीन, देखने के लिए मीनार, घाट, शौचालय का निर्माण कराने की योजना को स्वीकृति दे दी। इसकी कुल लागत होगी छः दशमलव एट आठ चार करोड़ रुपया। इसका निर्माण अठारह सौ छिहत्तर में दरभंगा राजा के द्वारा करवाया गया था। इसमें इस समय ना सिंचाई विभाग बिहार सरकार इसका रखरखाव और संचालन कर रही है। ये झील कहाँ है? बिहार के मुंगेर जिले में हवेली खड़गपुर से तीन किलोमीटर की दूरी पर मनी नदी पर अवस्थित है। चारों ओर से छोटे छोटे पहाड़ियों से घिरा हुआ है। झील लगभग पाँच हजार एकड़ में फैला है। आसपास के चौंसठ वर्ग मील का पानी यहाँ जमा भी होता है। स्थानीय लोगों के लिए बहुत ही विशेष पर्यटन स्थल है, ये भी ध्यान रखना। और हर साल नव वर्ष के अवसर पर यहाँ लाखों लोग पर्यटक आते हैं और छोटी पहाड़ियों के कारण यहाँ का सूर्यास्त बड़ा मनमोहक होता है। इस कारण यहाँ विभिन्न सनसेट व्यू पॉइंट भी बनाए गए हैं। बुकानन ने इस खूबसूरत झील की तुलना की है स्विट्जरलैंड के किलनरी झील से। तो एक प्रश्न ये भी तैयार हो गया कि बुकानन महोदय ने किस झील की तुलना स्विट्जरलैंड के किलनरी से की है। ठीक है, तो एक प्रश्न ये भी आपका तैयार हो गया। आगे देखेंगे एफ एस एस ए आई की राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला कहाँ भैया? बिहार में बनेगी, तो पूर्वी चंपारण जिले के रक्सौल में। केंद्रीय स्वास्थ्य परिवार कल्याण रसायन उर्वरक मंत्री मनसुख मंडाविया और बिहार सरकार के स्वास्थ्य मंत्री स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने संयुक्त रूप से देश के चौथे और राज्य के पहले राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन किया। कहाँ पे? पूर्वी चंपारण जिला के रक्सौल में। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखना है। मुख्य बिंदु के रूप में ध्यान रखें तो भारत नेपाल के मध्य हुए द्विपक्षीय समझौते के अंतर्गत फसाई राष्ट्रीय खाद्य प्रयोगशाला की स्थापना नेपाल से रक्सौल में आयातित खाद्य पदार्थों के नमूनों की जांच में लगने वाले समय को कम करने के लिए की गई है। ठीक है, ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ठीक है, आगे देखते हैं मुख्य बिंदु के रूप में आगे देखेंगे National Accreditation Board for Testing and Calibration Laboratories द्वारा इस साल जुलाई अगस्त तक खाद्य प्रयोगशाला को मान्यता मिल जाएगी। ठीक, प्रयोगशाला क्या करेगा? शीघ्र ही अनाज, वसा, तेल, मसाला, फल, सब्जी, पैकेज्ड पेयजल के नमूनों का परीक्षण शुरू करेगी। आवश्यकता पड़ी तो भारत नेपाल के काठमांडू फूड लैब को भी National Accreditation Board for Testing and Calibration Laboratories में से मान्यता दिलाने में भी मदद करेगा। ठीक है, ये ध्यान रखना। रक्सौल में खाद्य प्रयोगशाला का उद्घाटन प्रारंभ से ही नेपाल के निर्यातकों का निरंतर अनुरोध था, जिसे भारत सरकार ने 2000 भारत सरकार 2022 में पूरा कर रही है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
फसाई के बारे में देख लें, F S S A I भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण नाम है पूरा, ठीक है, याद रखना। फसाई भारत सरकार स्वास्थ्य परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा 5 सितंबर 2008 को गठित एक स्वायत्त संगठन है भाई। इसकी स्थापना फूड सेफ्टी और स्टैंडर्ड्स एफएसएस एक्ट 2006 के अंतर्गत सुरक्षा विनियमन के उद्देश्य से की गई थी। विनियमन और पर्यवेक्षण के माध्यम से फसाई लोगों के स्वास्थ्य की सुरक्षा का ध्यान रखती है और उसे बेहतर बनाने का काम करती है, ठीक है। एफएसएस एक्ट 2006 मुख्य लक्ष्य क्या है कि विभिन्न स्तर विभागों के खाद्य सुरक्षा मानकों के कार्य को किसी एक संगठन का निर्माण करके उसे पूर्ण रूप से सौंप देने का था। इसकी स्थापना इसलिए भी की गई है, क्यों? क्योंकि भाई खाद्य संबंधी मामलों के लिए एक ही संस्था हो और खाद्य संबंधी उत्पादों का निर्माण करने वाले निर्माणकर्ताओं, व्यापारियों, निवेशकों, ग्राहकों को किसी प्रकार की समस्या का सामना ना करना पड़े, ठीक है। तो ये कुछ इसके बारे में मुख्य बिंदु हैं। अब इसके काम क्या है भाई? इसके कुछ काम हैं, जैसे खाद्य संबंधी मानदंड दिशा निर्देश निर्धारित करने के लिए विनियमों का निर्धारण करेगी, विभिन्न मानकों को लागू करने की उचित व्यवस्था करना, खाद्य संबंधी व्यवसायों के लिए खाद्य सुरक्षा प्रबंधन प्रणाली के प्रमाणीकरण के लिए आवश्यक तंत्र और दिशा निर्देश तैयार करना, प्रयोगशालाओं के प्रमाणीकरण, मान्यता प्राप्त प्रयोगशालाओं की अधिसूचना के लिए संदर्भित प्रक्रिया दिशा निर्देशों को निर्धारित करना, ठीक है। ये कुछ इसके काम हैं। काम तो बहुत सारे हैं, फिलहाल इतने हमको ध्यान रखने हैं, ठीक है। एक और ध्यान रख सकते हैं इसमें, खाद्य स्वच्छता फाइटोसैनिटरी मानकों के लिए अंतर्राष्ट्रीय तकनीकी मानकों के विकास में योगदान देना है और खाद्य सुरक्षा खाद्य मानकों के बारे में जनता और उद्यमियों के बीच सामंजस्य जागरूकता को बढ़ावा देना है, ठीक है। अब S S S F S S act 2006 में सात पुराने खाद्य पदार्थों से संबंधित अधिनियमों को भी समाहित किया गया। तो कौन कौन से थे भाई? देखिए, prevention of food adulteration act 1954, fruit products order 1955, meat food products order 1973, vegetable oil products control order 1947, edible oil packaging regulation order 1988 और solvent extracted oil de oiled meal and edible flour control order 1967 और milk and milk product order 1992। तो इन सातों को क्या किया गया इसमें समाहित किया गया है, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे दुर्गावती जलाशय परियोजना। <clears throat> अब ये क्या भाई, यहाँ पे क्या है ना, रिवर सफारी प्रारंभ करने का निर्णय लिया गया है, ठीक है, इसी जुलाई महीने से। दुर्गावती जलाशय का रिवर सफारी बिहार का ऐसा पहला सफारी होगा ना जिसमें जंगल और नदी दोनों का आनंद एक साथ मिल जाएगा। ठीक, जलाशय किनारे मौजूद रोहतास और दूसरी तरफ है मौजूद कैमूर पहाड़ी का इलाका सैलानियों के लिए काफ़ी रमणीय होगा। एक तरफ रोहतास है, दूसरी तरफ कैमूर पहाड़ी है। ठीक है, रिवर सफारी के लिए 25 सीटर डबल हल्क नाव की सहायता से नदी के अंदर गुप्ता धाम की ओर 6 किलोमीटर तक की यात्रा कराई जाएगी। पर्यटकों के लिए 4 किलोमीटर जंगल सफारी, 6 किलोमीटर जलाशय में रिवर सफारी का प्रबंधन किया गया है। ठीक है, दुर्गावती परियोजना की नींव तत्कालीन उप प्रधानमंत्री जगजीवन राम ने 1976 में रखी थी, 1976 में रखी थी। 2014 में 38 वर्ष बाद इस परियोजना का उद्घाटन हुआ है। ठीक, पर्यटक बिहार में इससे पहले गंडक नदी पर वाल्मीकि नगर में रिवर सफारी का आनंद ले रहे थे। पहले कहाँ ले रहे थे? गंडक नदी में। लेकिन बोट में सवार बोट पर सवार होकर आगे जाने पर पर्यटकों को सघन वन क्षेत्र के इलाकों में घूमने से वंचित होना पड़ता था। अब ये समस्या खत्म हो जाएगी फिलहाल, है ना। चलिए, योगेंद्र पांडे हैं कोई भाई, इनके बारे में देखते हैं। तो बिहार सरकार के पूर्व लघु सिंचाई राज्य मंत्री गोविंदगंज विधानसभा क्षेत्र के पूर्व विधायक हैं योगेंद्र पांडे का 88 वर्ष की आयु में 7 जून 2022 को निधन हो गया इनका। ठीक, ये बात याद रखना। ठीक है, अब एक चीज़ और याद रखना, बिहार के तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री लालू प्रसाद यादव ने जब पहली बार बिहार के बागडोर संभाले थे ना, तो योगेंद्र पांडे को अपने मंत्रिमंडल में स्थान दिया था और 90 से पंचानवे के बीच वे बिहार के लघु सिंचाई राज्य मंत्री भी रहे हैं। आजीवन समाजवादी विचारधारा से जुड़े रहे। नब्बे के दशक में ये तब चर्चा में आते हैं जब उन्होंने तत्कालीन मुख्यमंत्री लालू प्रसाद जी को चांदी के सिक्के से तौला था। याद रखना ये बात। ठीक है, उन्नीस सौ पचासी में गोविंदगंज विधानसभा मोतिहारी, मोतिहारी याद रखना, निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में पहली बार विधायक बने थे। उन्नीस सौ नब्बे में जनता दल के टिकट पर फिर से विधायक बने भाई। योगेंद्र पांडे ने अपने जीवन काल में जन वितरण प्रणाली, दुकानदार से मुखिया, कोऑपरेटिव बैंक के वाइस चेयरमैन, भूमि विकास बैंक के चेयरमैन, फिर विधायक और अंत में मंत्री तक का सफर लोकप्रियता के आधार पर इन्होंने प्राप्त किया, ठीक है, तय किया था। आगे देखेंगे श्री गुरुदेव बलराम जी, इसके बारे में देख लेते भाई ये क्या है। तो प्रदेश के महामहिम जो मतलब राज्यपाल हैं श्री फागू चौहान ने 5 जून 2022 को यारपुर, यारपुर कहाँ, पटना, मातृ उद्बोधन आश्रम के प्रांगण में श्री गुरुदेव बलराम जी की प्रतिमा का अनावरण किया है। तो कहाँ पर हुआ है आपको पता हो गया, पटना में है यारपुर मातृ उद्बोधन आश्रम के प्रांगण में, ठीक है। श्री श्री 1008 गुरुदेव बलराम जी महाराज मातृ उद्बोधन आश्रम यारपुर के संस्थापक और संरक्षक दोनों थे। इनका जन्म हुआ था 5 जून 1933 को। 17-18 साल की उम्र में अपने गुरु एस के भट्टाचार्य के सानिध्य में उन्होंने साधना शुरू की थी। उन्नीस सौ बासठ में यारपुर पटना मातृ उद्बोधन आश्रम की स्थापना की इन्होंने। इन्होंने अपने जीवन में अनगिनत लोगों को धर्म सुकर्म के पथ पर लाए और अपने जीवन के अंतिम क्षण तक मानवीय सेवा में लगे रहे, ठीक है। फिर 1975 में शतचंडी महायज्ञ, सत्तासी में सहस्त्र चंडी महायज्ञ, इक्यानवे में लक्ष्य चंडी महायज्ञ, 2009 में कोटि चंडी महायज्ञ का आयोजन इन्होंने करवाया था, ठीक है। फिर मानव सेवा को देखते हुए रुद्राभिषेक फाउंडेशन लंदन ने इन्हें इंटरनेशनल हिंदू अवार्ड और देवी धाम हॉलैंड ने मिलेनियम इंटरनेशनल हिंदू अवार्ड से सम्मानित किया था। इनके शिष्य लोग जो रहे हैं, पूर्व मंत्री हैं ललित नारायण मिश्र, पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर जगन्नाथ मिश्र के अलावा कई बड़े राजनीतिज्ञ इनके शिष्य रहे हैं भाई, ठीक है। ये हो गया जून का करंट अफेयर कंप्लीट हो गया। अब अगली वीडियो जो बनाएंगे ना उसमें हम देखेंगे आपका मई महीने का करंट अफेयर, ठीक है। मई का देखेंगे, उसके बाद हम अप्रैल का देख लेंगे और फिर मार्च का, या फिर मई का देखने के बाद ना अप्रैल और मार्च दोनों का एक साथ हम कवर कर देंगे, ठीक है। तो फिलहाल आज की वीडियो हम यहीं समाप्त करेंगे। इसकी पीडीएफ हम आप लोगों को पहले भी शेयर कर चुके हैं, अगर आप लोगों ने पढ़ लिया है तो अच्छी बात है, नहीं पढ़े तो उसको भैया पढ़ लीजिए, बहुत बेनिफिट मिलने वाला है आपके एग्ज़ाम में, बहुत कुछ अच्छा हो जाएगा। नहीं तो फिर आप पढ़ ही रहे हैं, ठीक है, और हम बता ही रहे हैं, ओके। तो इसी के साथ आज की वीडियो हम यहीं समाप्त करेंगे। अगली वीडियो के साथ कल मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।